कि जुगनू के कट को इतना बड़ा कर दिया गया कि जुगनू के ख़च को इतना बड़ा कर दिया गया सूरज को पिशली सफने कड़ा कर दिया गया दोस्तो आए आज जग मगाता सूरज आपके धर्यान है तिना भी मदट कर साथ कि यहां पर मौजूद सभी आवाम को मेरा असलाम अलेकुम यहां पर मौजूद सभी ने खास करके इस प्रोग्राम के जो और्गनाईजर्स थे उन्हें इतने महबत के साथ प्यार के साथ बुलाया लेकिन एक छोटा अफसोस है मेरे अपने उपर कि थोड़ा आज गेर लग रहा है वो गेर इसलिए लग रहा है क्योंकि आपके महबत में कोई कमी नहीं थी लेकिन आज इस महबत के मंच पे एक लड़वईये और अक्रमक भाशन करने वाले को बुलाया है इसलिए थोड़ा गेर लग रहा है लेकिन यहां के सारे शायरों को सुनते सुनते मेरे को यह मैसूस हो गया यह एसान हो गया कि लड़ते सिर्फ वो ही है जो मौबद बचाना चाहिए और आज यहां पे आप सभी के साथ तश्रीव रखके और सभी को सुनके यह एसान हुआ है और यह पता था लेकिन सच में अंदर से आज यह मैसूस हो रहा है कि उर्दू एक कौम की एक मजब की बाशा नहीं तो सिर्फ और सिर्फ महबत और अमन की बाशा है और मैं इसलिए आप सभी के साथ दर्कॉस्त करना चाहता हूँ कि हमारी भाशा हमारा जो शांती का संदेश है जो महबत है जो अमन है और इस मुल्क का जो दस्तूर है वो बचाने के लिए हम सब को आज लड़ना होगा एक साथ खड़े रहना होगा और एक दूसरे के खंड़ को खंड़ा लगा के खड़ा रहके इस जंग में हम सभी को लड़ना होगा और जो हमारे नौ जवन आए हैं बिहार से मैं आपकी इजाज़त लेके आपका थोड़ा सा एक शायर मोड़ीपा करना चाहूंगा कि अकोला से नफरत का नंबर डिलीट करना है और जो नफरत पहलाना चाहते हैं उनको बोलेंगे कि आप हमारे वोट का इंतजार करते रहें वाँ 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 यही कहिए मैं मेरे दो दो लव्ज खतम करूंगा और इस प्रोग्राम के ओर्गनाइजर्स को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुक्तामना है और आप सभी को डेर सारा प्यार है